जो इस कारेक्रम की आत्मा है ऐसे हमारे सभी परमवीर चक्र प्राप्त जीरों के परिवार्जन और जिन्होंने परमवीर चक्र को प्राप्त करकर फिर से देश के लिए वापिस आने का भी सहास बताया हैं ऐसे तीनों परमवीर चक्र प्राप्त जवानों को मैं आज के कारेक में स्वागत करता हूं कि मित्रो आज का दिन कि भारतिय सेना के तीनों अंगों के लिए बहुत भैत्वपून दीन है कि कि मैंने आज यहां आने से पहले कि कल कोड़ा ढूंने का प्रयास किया था अगर मैं गतत नहीं हूं तो पूरे विश्व में किसी भी देश अपने लिए लड़ने वाले जवाणों के नाम पर द्विपो का नाम रखकर उनकी विर्ता को संभी करने का कदम नहीं उठाए आज भारत के प्रदान मंत्री जी की ये पहल प्यांदावान निकोबार द्विप समू के 21 बड़े द्विपो को हमारे प्रम्विर्ट चक्र विजिताओं के नाम के साथ जोड़कर उनकी स्मूति को जब तक ये प्रूत्वी रहेगी तब तक चिरंजीव करने का ये प्रयास मैं मानता हूं तीनों सेनाओं के लिए बहुत बड़ा उत्सा वर्दन करने वाला है आज पराक्रम दिन है निता जी की 123 वी जैनती है इस कारेक्रम के साथ साथ जहां पर निता जी रहे थे वो सुभास द्विप पर आज उनका स्मारत बनाने का भी नीनय किया गया है स्टिधए दोनों नीनय देश के प्रधानमंत्री के नीनय आनडवान निकोब्र को ँर से एक बार आनडवान निकोब्र वीव समू को तप शुतन्तरता की स्मूतियों के साथ समग्र देश के साथ जोडने वाले नीनय है और मैं इसका बहूत-बहुत मन से स्वाद्ट करता हूं कि यह भूमी में ही कुछ ऐसा है कि कई बार कुछ भूमी में इस प्रकार का तत्व होता है कि बार-बार वो भूमी सब का ध्याना क्रिष्ट कर दी सर्ण सतावन की क्रांति के बाद जब अंग्रेजों ने निर्मम अत्याचार करना सुरू किया तब यही भूमी पर हमारे क्रांति विरों को लाकर रखा यहीं सेलूलर जेल बनाया उस वक्त हजारों निश्वास के साथ इस यातनाओं को सहन करने वाले हमारे स्वातंत्रत विरों को इसी भूमी ने मा बनकर सांतोना देने का काम किया और आज मेरे जैसे कई लोग ऐसा मानते हैं इस सेल्लिलर जैल नहीं है आजादी के लड़ाई का ये बहुत बड़ा तिर्थिस्तान है और जब देश की आजादी आगे बड़ी और देश को निता जी ने आजाद हिंज भोज के प्रयासों से पराक्रम से आजाद कराने का प्रयास किया तब भी इसी हिस्से को देश में सबसे पहले स्वतंत्रता प्राप्त करने का सन्मान मिला सबसे पहले यही हिस्सा स्वतंत्र उपर और और किसी के हाथ से नहीं नेता जी के हाथ से इसी ध्वीब पर अपना तिरंगा पहली बार लहराया गया तो अंदबान निकोबार द्वीप समू अपने आप में पहले से ही सेलूलर जैल के कारण आजादी का तिर्थिस्तान बना हुआ था फिर नेटा जी ने सबसे पहले आजादी प्राप्त करकर एप पवित्र भूमी पर सबसे पहला तिरंगा फैराया फिर मोदी जी ने सहीद त्वीप नाम करण किया फिर मोदी जी ने स्वराज दिव का नाम करण किया फिर मोदी जी ने सुभास त्वीप का नाम करण किया और आज 29 दिवपों का नाम करण पराक्रम की पराकाश्टा करकर अपनी जान की चिंता किये बगर कई लोगों ने जान की बलिदान देकर और कई लोगों ने जान की जिंता करे बगर आजहादी के संद्रक्षन के लिए देश के सार्वबोमत्यों के संद्रक्षन के लिए जो लड़ाई लड़ी इनके नाम पर 21 दीप यहाँ पर किये जा रहे हैं मैं मानता हूँ कि समगर भारत का इतियास जब भी लिखा जाएगा तब इस घटना को बहुत सुवर्ण मंदित अक्सरों से लिखा जाएगा आज एक किस दीप नहीं बचे एक किस दीप जलाने का काम देश के प्रधानमंत्री जी ने किया है एक पराक्रम बताने वाले फीरों को इनके पराक्रम को नमन करने के लिए एक वीपो को दीप में परिवर्थित करने का काम किया है पित्रो आज सुभाजी का जन्मदीन भी है जैन्ती भी है निता जी की 123 जैन्ती के दिन पर आज ये नाम करण हो रहा है उसी दिन पर सुभाज मारक की भी घोशना हो रही है इससे अच्छा दिन हमें मिल नहीं सकता क्योंकि प्रेश की आजादी के लड़ाई में सुभास बाबू द्रू तारे की तरह हमेशा चमकते रही है उनका 15,000 किलो मिटर का लॉंग मार्च आज भी वो रूट देखते हैं वो रूट पड़ते हैं और रूट के तापमान और उस वक्त के मौसम का जायजा लेते हैं तो क कम-कमी आजाती है कि इतना सहास होगा हो व्यक्ति में जो कलकत्य से लेकर बर्लीन तक बाइब मॉटर एक गाड़ी से माइनस 45 डिग्री टेंपरिचर से घुजडते हुए देश को आजात कराने के लिए पहुचा परंतु दुरुभाग्य की बात है सुफास बाबू को भूलाने का बहुत प्रयास हुआ मगर कहते हैं न जो वीर होते हैं वो अपनी स्मूति के लिए किसी के महताज नहीं होते हैं वो स्मूति उनकी ग्रिता के साथ ही बहुत नरेंद्र बाई ने प्रदान मंत्री बनने के बाद आज करतव ये पत पर सनमान के साथ देश के गवरों के समान सुबास बाबू की मू गोशित करने का काम किया और आज ही के दिन इत्वीप सुभास जीप को एक सुभास बाबु के समारक के रूप में गोशित करकर उसको विक्सित करकर जो जो लोग यहां आएंगे वो सब सुधा सुभास बाबु को पिडियो तक नत्मस्तक होकर से धन्जली दे पाएं इस प्र अन्यवाद और साधुवाद देना चाहता हूं मित्रों जब रॉस आइलेंड का नाम सुभास बोस द्वीप किया गया नील आइलेंड का नाम सहीद द्वीप और हैवलोक आइलन का नाम सोराद द्वीप किया गया तब ही देश में आंडाबान निकोबार के लिए एक जूति जिसको बीच में रोक लिया गया था नरेंद्र मूदी सरकार ने ही अमर्जूति को फिर से प्रज्वलीत करकर यूगो यूगो तक उनको स्रधान जली देने का काम किया आज मेजर सुमनाज सर्मा से लेकर सुभेदार मेजर योगेंद्र सिंग यादव तक सभी प्राक्रम ही हमारे सेना नायवकों को एक हमेशा के लिए स्मूति में संजोने का काम मोदीची ने किया है मुझे विश्वास है कि आने वाली कई पेडिया इससे प्रेना लेगी देश बक्ति के प्राक्रम के और सवरी के संसकार से सिंचीत होगी आज जो यहाँ पर एक दूसरा काम हुआ है निताजी समारक की घोषना उसमें वो वीप पर सुभास दीप पर मुझे मिजम भी बनाया जाएगा एक ग्राइडेट ट्रेल भी रूट बनाया जाएगा पॉर्ट ब्लेर और इस दीप के बीच में समुंदर की लहरों का आनन परिये तक ले पाए इसलिए रोपवे भी बनाया जाएगा लेजर और लाइट एंड साउंद सोगी बनाये जाएगे और एमिजमेंट पार्क और खाने पीने की विवस्ता ये भी की जाएगे एक समारक को एक एसा समारक बनाने का भारत सरकार का प्रयास है जिससे सुभास बाबु के प्राकरम को आने वाले कई सालों तक कई पिडिया इससे संस्कार ले सके इससे प्रेना दे सके मैं आज इतना ही कहना चाहता हूँ कि मोदी जी की सरकार बनने के बाद 2015 से सेना के लिए धेर सारे कदम उठाए गए वन डेंक वन पैंसन का मसला हल किया गया है सेना के एड्मिस्ट्रिटिव स्टॉक्चर में अित्यासित परिवर्तन किये गए हैं सेना को हमारी पूरी डिफेंस सिस्टिम को आत्म निर्भर बनाने का प्रयास किया गया आधूनिक हर्थियारों से आधूनिक संचार व्यवस्ता से तीनों सेनाओं को लैस करने के लिए धेर सारे कदम उठाए गए ये सारे कदम एक और है और आज ये 21 परमविर्चक्र को सनमानित करने का कदम एक और है इतना महत्व इस कारेक्रम का है और आज प्रदावनमंत्री जी स्वयम हम सब के बीच में ऑनलाइन मुपस्तित है तब मैं ज्यादा बात करना नहीं चाहता मैं इतना ही कहता हूं कि ये दोनों घपना जो आज यहां पर आकार ले रही है शुरूब हो रही है वो दोनों घपना उसे युगो युगो तक भा जाओर्य पराक्रम का संदेश भी मिलेगा और संसकार भी मिलेंगे मैं फीर से प्रूमंत्राले की और से समग्रत देश की और से प्रदान मंत्री जी का धन्यवाद करकर मेरी बात को समाप करता हूं वंदे मात्रम